आप में से कितने लोगों को क्रीम बिस्किट खाना पसंद है? तो शायद आप सबको क्रीम बिस्किट खाना पसंद है क्योंकि वो बहुत मीठा होता है। लेकिन अगर मैं कहूँ कि आप डायबिटीज़ में भी क्रीम बिस्किट खा सकते हैं तो शायद आपको सुन के थोड़ा अजीब लगेगा, क्योंकि हम सबको पता है कि डायबिटीज़ में अगर हम क्रीम बिस्किट खाएंगे तो हमारा शुगर लेवल निश्चित रूप से बढ़ेगा और ये सच है। लेकिन आज मैं आप लोग के लिए एक ऐसा प्रोडक्ट लेके आया हूँ, अगर आप लोग क्रीम बिस्किट का शौकीन है तो ये क्रीम बिस्किट आप खा सकते हैं और इसको खाने के बाद आपका शुगर लेवल नहीं बढ़ेगा। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम डॉक्टर anupam ghosh है, मैं एक diabetes coach हूँ और एक फिटनेस न्यूट्रिशन स्पेशलिस्ट। हम सबको चाय पीना बहुत पसंद है। आप देख सकते हैं कि मेरे पास एक कप दूध वाली चाय है। दूध वाली चाय सबको पीने का मन करता है, लेकिन जो डायबिटीज़ के मरीज़ होते हैं उनको लगता है कि वो चाय नहीं पी सकते, लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। अगर आपको डायबिटीज़ है तो भी आप चाय पी सकते हैं। इसके ऊपर मैंने बहुत सारे वीडियोस बनाए हैं। दूध वाली चाय आप पी सकते हैं क्योंकि इस पूरे एक कप चाय में मात्र तीन ग्राम कार्बोहाइड्रेट मिलेगा, क्योंकि इसमें मैंने चीनी नहीं डाला है, इसमें मैंने स्टीविया डाला है। स्टीविया में बिल्कुल भी कार्बोहाइड्रेट नहीं होता है, ज़ीरो कार्बोहाइड्रेट होता है, ज़ीरो कैलोरीज होता है। जो तीन ग्राम कार्बोहाइड्रेट मैंने आपको बताया वो आपको दूध से मिल जाएगा, लैक्टोज से मिल जाएगा। तो चाय के साथ क्रीम बिस्किट खाने का हम सबको मन करता है, लेकिन अगर हम क्रीम बिस्किट खाते हैं तो हमारा शुगर लेवल बढ़ जाता है। तो आज मैं आपके लिए एक ऐसा प्रोडक्ट लेके आया हूं, आप देख सकते हैं ये ditch the guilt का ज़ीरो शुगर एडेड और mango cheese cake cookie. Mango cheese cake cookie, ये मैं कुछ टाइम से इसको खा रहा था, मुझे बहुत अच्छा टेस्ट लगा, तो मुझे लगा कि मुझे आप लोगों के साथ शेयर करना चाहिए। और अगर मैं इसकी इंग्रेडिएंट्स की बात करूं तो इसमें आलमंड फ्लोर है, कोको बीन्स है, कोको बटर है, आलमंड बटर है, फ्रुक्टो ओलिगोसेकेराइड है, मैंगो वैनिला पॉड है, स्टीविया है। तो आप देख सकते हैं कि इस बिस्किट में सुक्रालोज नहीं है और जो हाइड्रोजनेटेड ऑयल बाकी बिस्किट में यूज़ करते हैं वो नहीं। हाइड्रोजनेटेड ऑयल बहुत ही सस्ता ऑयल होता है और ज़्यादातर फूड कंपनीज इसी को इस्तेमाल करते हैं। लेकिन हाइड्रोजनेटेड ऑयल जिस भी प्रोडक्ट में होता है वो आपके बॉडी के लिए ख़राब है, आपके हेल्थ के लिए ख़राब है, क्योंकि ये फ्री रेडिकल्स जनरेट करता है, आपके बॉडी में इन्फ्लेमेशन क्रिएट करता है। तो हाइड्रोजनेटेड ऑयल वाला प्रोडक्ट, कुकीज़ जो भी है वो आपको अवॉइड करना है। इसमें हाइड्रोजनेटेड ऑयल बिल्कुल भी नहीं है, इसमें व्हीट भी नहीं है, मैदा भी नहीं है, एमल्सीफायर भी नहीं है और नॉन जीएमओ है। तो ये बहुत ही बढ़िया चीज़ है और मुझे लगा कि आप लोग के साथ शेयर करना चाहिए। शायद आप भी क्रीम बिस्किट खाना मिस करते हो तो इस क्रीम बिस्किट को डायबिटीज़ के मरीज़ भी खा सकते हैं। इसकी न्यूट्रिशनल इन्फॉर्मेशन भी मैं आपको बता देता हूँ। जो न्यूट्रिशनल इन्फॉर्मेशन है, आप देखिए ये एक सर्विंग है, एक सर्विंग जो है 20 ग्राम का है।
और इसमें आपको 86 कैलोरीज के आसपास आपको मिल जाएगा। टोटल कार्बोहाइड्रेट जो है वो है 7.8, टोटल कार्बोहाइड्रेट 7.8, जिसमें फाइबर जो है आपको मिलेगा, फाइबर ज़्यादा नहीं है इसमें, 0.7 ग्राम ही फाइबर है। लेकिन नेट कार्ब जो है एक बिस्किट का 7.1 है, एक बिस्किट का 7.1 ग्राम नेट कार्बोहाइड्रेट है और टोटल कार्बोहाइड्रेट 7.8 है। अगर मैं फ़ैट की बात करूं तो फ़ैट 6.1 ग्राम है, जो कि अच्छा है, हेल्दी फ़ैट है। और प्रोटीन इसमें कुछ खास नहीं मिलेगा। कहाँ पे गया प्रोटीन? ये सब बहुत छोटे-छोटे लिखे रहते हैं तो आपको थोड़ा सा समय लगेगा देखने में। 1.6 ग्राम जो है प्रोटीन है, लेकिन पीछे देखना बहुत ज़रूरी है। और ये आप लोग बिल्कुल ट्राई कर सकते हैं, बिल्कुल ले सकते हैं। इनके वेबसाइट में आपको ये मिल जाएगा, अमेज़न में शायद ये नहीं है, मैंने इनके वेबसाइट से ही मंगाया है, तो आप बिल्कुल इसको ले सकते हैं। अगर आप diaafit डाइट को फॉलो करेंगे तो आप कोई भी बिस्किट खा सकते हैं, और ख़ास करके ये बिस्किट तो बिल्कुल खा सकते हैं क्योंकि इसमें चीनी नहीं है, मैदा नहीं है, हाइड्रोजनेटेड ऑयल नहीं है। diaafit डाइट क्या है? ये एक सिस्टम है, एक प्रोसेस है, कैलकुलेशन है, जिसमें सबसे पहले आपको total daily energy expenditure calculate करना है। उसका 26% या उसके नीचे आपको कार्बोहाइड्रेट से लेना है। 1.5 ग्राम से लेके 2 ग्राम पर केजी बॉडी वेट आपको प्रोटीन से लेना है, और जो रिमेनिंग कैलोरीज है वो आपको हेल्दी फैट से लेना है। इसमें हेल्दी फैट है और प्रोटीन जो है वो आपके वेट के हिसाब से होना चाहिए, तो प्रोटीन का सोर्स नहीं है ये। और अगर आप कार्बोहाइड्रेट 26% की बात करेंगे तो ऑन एन एवरेज आप देखेंगे कि 120 125 ग्राम के आसपास आता है टोटल कार्बोहाइड्रेट आपके डेली रिक्वायरमेंट। तो उसमें आप 7 ग्राम अगर यहाँ से ले लिए और 3 ग्राम चाय से ले लिए, यानी कि ये पूरे एक मील हो गया। इस मील में 10 ग्राम के आसपास कार्बोहाइड्रेट है, तो बिल्कुल आप ले सकते हैं। अपना मैक्रोज को फीड करिए और diaafit डाइट को फॉलो करिए, चाय का भी आनंद लीजिए और क्रीम बिस्किट का भी आनंद लीजिए। अभी मैं इसको खा के भी आपको बताता है कैसा है ये, तो आप देखिए कैसा लगता है। बिल्कुल क्रीम वाली फील आएगा आपको, ये देख रहे। और इसको खा के बताता हूँ आपको। एक ही बिस्किट खाइए, मज़ा आ जाएगा आपको। अमेजिंग टेस्ट है, आपको लगेगा ही नहीं कि आप दूसरा बिस्किट खा रहे हैं। मीठा भी है क्योंकि इसमें स्टीविया है, फ्रुक्टो ओलिगोसैकेराइड है और मैंगो का फ्लेवर है, तो बहुत ही टेस्टी, मुझे तो बहुत अच्छा लगा। आप लोग भी अगर क्रीम बिस्किट का खाने का शौकीन है लेकिन डायबिटीज़ के चलते नहीं खा पा रहे तो ये बिस्किट आप लोग बिल्कुल खा सकते हैं। तो मैं इंजॉय करता हूँ अपना चाय और बिस्किट, और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए। उम्मीद करता हूँ इस वीडियो से भी आपने कुछ ना कुछ अच्छा सीखा होगा। मैं मिलूँगा आप लोगों से एक नए वीडियो के साथ, तब तक स्वस्थ रहे, मस्त रहे। इस वीडियो को देखने के लिए आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद।